हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू पियाज रेसिपीज आज हम मोहरम के तले हुए रोट्स की रेसिपी देखने वाले हैं ये रोट्स अंदर से एकदम सौफ्ट खस्ता और भार से एकदम क्रिस्पी बनकर तयार हो जाते हैं तो चलिए शुरुवात करते हैं इसे बनाना रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेर और कमेंट जरूर करें और चाइनल पर नए हो तो चाइनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तले हुए रोट बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका आटा गुनकर तयार कर लेते हैं तो यहाँ पर मैंने लिया है 250 ग्राम मैदा अगर कप से मेजर करें तो ये 2 कप मैदा है आप यहाँ पर गेहू का आटा भी इस्तिमाल कर सकते हो मैदे की जगह पर यहाँ पर मैंने 150 ग्राम चीनी को मिक्सी में से ग्राइंड करके लिया आए और अगर इसे कप से मेजर करें तो ग्राइंड की हुई चीनी की पाउडर एक कप है आधा कप बारिक वाली सूजी इस मेड करेंगे वजन से मेजर करें तो यह 100 ग्राम सूजी है अगर मोटी सूजी है आपके पास तो इसे एक बार मिक्सी में से चला कर लेना यहाँ पर मैंने 10 काजू और 10 बादाम को मिक्सी में से इस तरह से दरदरा ग्राइंड करके लिया है इन्हें इसमेड करेंगे यहाँ पर मैंने सुखे नारियल को मिक्सी में से ग्राइंड करके लिया था तो ग्राइंड किया हुआ सुखा नारियल आदा कप इसमें आड करेंगे आप चाहे तो सुखे नारियल को कद्दू कस करके भी ले सकते हो रोट में इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है तो इसे जरूर आड़ करना दो चूटकी खाने वाला मीटा सोडा या बेकिंग सोडा इसमें आड़ करेंगे और इसमें आड़ करेंगे एक चमच इलाइची पाउडर और अब इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें आड़ करेंगे 1 फूर्ट कप घी अगर वजन से मेजर करें तो ये 50 ग्राम घी है और यहाँ पे घी हमें नॉर्मल टेंपरेचर वाला लेना है इसे मेल्ट करके नहीं लेना है अगर घी को हमने मेल्ट करके लिया तो रोट बनने के बाद वो कड़क बनकर तयार हो जाते है इसलिए हमें इस तरह से नॉर्मल टेंपरेचर का घी लेना है और अब गी को हमें इन सारी चीजों के साथ अच्छे से मिक्स करके लेना है गी अड़ करने से रोट एकदम खस्ता बन कर तयार हो जाते हैं तो यहाँ पर मैंने सारी चीजों के साथ गी को अच्छे से मिक्स करके लिया है इस मिश्रन को हम हाथ में लेंगे इसकी अच्छे सी मुठी बन रही है इसका मतलब जो हमने घी का मेजरमेंट लिया था वो एकदम परफेक्ट है यहाँ पर मैंने आदा कप रूम टेंपरेचर वाला दूद लिया है और इसमें अड़ करेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर आप इसकी जगह पर यलो फूड कलर भी आड़ कर सकते हो और इस हल्दी को हम दूद में अच्छे से मिक्स कर लेंगे रोट फ्राई करने के बाद उपर से गोल्डन ब्राउन कलर तो आ जाता है अंदर से थोड़ा सा पीला कलर देने के लिए यहाँ पे मैंने हल्दी पाउडर मिक्स कर लिये आप इसे स्किप भी कर सकते हो यह ऑप्शनल है और अब थोड़ा थोड़ा दूद डाल कर इस आटे हो जाएगा तो इसलिए हमें इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूद आड करना है बहुत जादा नरम आटा हमें इसका नहीं गुनना है यहाँ पर मैंने सारी चीजें दूद के साथ अच्छे से मिक्स करके इस तरह से आटा गुनकर तयार कर लिया है और इसे मिक्स करने के ल लिए तो यहाँ पर सूजी फुलने के लिए हम इसे ढग देंगे और ढग कर हम इसे 10 मिनिट के लिए साइड में रख देंगे 10 मिनिट के बाद हम आटा चेक कर लेते हैं एक बर तो यहाँ पर जो आटा है वो हलका सा टाइट हो चुका है जो मॉइस्चर था आटे में वो सुजी ने सोक कर लिया है और अब हमें इस आटे की अच्छे से मालिश करनी है इसे हमें 5-10 मिनिट के लिए अच्छे से गुनना है अच्छे से गुनने के बाद जब हम रोट तलते हैं तो तेल में आड करने के बाद वो तूटते नहीं अगर यहाँ पर आपको आटा हार्ड लग रहा है तो इसमें आप थोड़ा सा पानी डाल कर इसे गुन सकते हो तो यहाँ पर मैंने आटे को करिब 10 मिनिट तक अच्छे से मसल के लिए है अब इस आटे में से एक बड़ा पेडा तोड़ कर लेना है इस तरह से और बाकी बचे हुए आटे के उपर हम ड़कन रख देंगे तो अभी हमें इस आटे के पेडे को बेलना है तो इसलिए हम चकले के उपर थोड़ा सा सुखा मैदा आड़ करेंगे और इस पेडे के दोनों साइड से हमें मैदा लगा कर लेना है यहांपे हम तले हुए रोट बनाने वाले हैं तो इसलिए हम इसे बेलने के लिए सुखे मेदे का इस्तेमाल करेंगे और इसे हमें बिल्कुल हलके आतों से बेलना है अगर बेलते समय इसके side की किनारे फटने लगे तो कोई बात नहीं क्योंकि आगे हम इसे shape देने वाले है और इसे हमें थोड़ा सा मोटा ही बेलना है क्योंकि रोट थोड़ा मोटा ही होता है तो यहां पर मैंने इसे अच्छे से बेल लिया है और इसे कट करने के लिए इस तरह से कोई भी ढगकन, कटोरी या फिर ग्लास ले सकते हो और इसे हम इस तरह से कट कर लेंगे आप चाहे तो इसे knife की help से square shape में भी कट कर के ले सकते हो इस तरह से हमें road की मोटा ही रखनी है आप इससे थोड़ा मोटा भी road बना सकते हो इसे हम एक plate में रख देंगे तो यहाँ पे हमारे एक साथ 3-4 road बनकर तयार हो जाते हैं और यह जो बचा हुआ आटा है इससे हम फिर से road बना लेंगे तो यहाँ पे मैंने इस तरह से road बना कर तयार कर लिए और थोड़ी सी खसकस हम इनके उपर add कर लेंगे आप इसे skip भी कर सकते हो यह totally optional है और खसकस को हम हलके हातों से road के उपर इस तरह से प्रेस कर लेंगे ताकि वो road के उपर अच्छे से चिपक जाए तो यहाँ पे हमारे road बनकर तयार है अब हम इने fry कर लेते हैं हम एक एक road add कर लेंगे तो यहाँ पर आप यह bubbles देख सकते हो हमें तेल को ज्यादा गरम नहीं करना है और इन्हें हमें medium flame पे fry करके लेना है यहाँ पर अगर हम road को low flame पे fry करते हैं तो वो तलते समय तूट जाते हैं और अगर high flame पे fry करेंगे तो वो उपर से जल्दी जल जाते हैं तो इसलिए हमें इन्हें medium flame पे fry करके लेना है 10 seconds के बाद इन्हें हम पल्टी कर लेंगे और दूसरी साइड से fry होने देंगे यहाँ पर road दोनों साइड से अच्छे से fry हो चुके हैं और इनके उपर अच्छा सा golden brown कलर भी आ चुका है अब हम इन्हें निकाल लेंगे और इन्हें हमें इस तरह से fork से दबाना है और जो भी extra का तेले हम इस तरह से निकाल लेंगे और इसी तरह से हम बागी के road भी fry कर लेंगे तो यहाँ पे हमारी ये मोरम special तले हुए road बन कर तयार है